केरला की बात बता रहे हैं हम अरे हम सुपरिम पोड जो बोला है केरला की सुपरिम पोड जो आए उस दुखत इनके दुखत घटना के संबंध में जो आपने अपनी राय रखी है सबसे तो पहले हम बताना सदन को ये चाहते हैं कि सरकार पूरी तरीके से और सत्ता पक्ष पूरे मुस्तेदी से आपने जो भावना प्रगट की है हम उसके साथ हैं आपने जो भावना प्रगट किये उस दिन की दुखत घटना हमने पढ़ा है निताप्रतिपक्ष वही मानते हैं कि उस दिन की घटना ये एक लोग तंत्र को कलंकित करने वाली घटना थी इसमें किसी को कोई एतराज नहीं हो सकता है लेकिन सोचने की बात महोदय ये है कि लोग तंत्र बसता कहां है लोग तंत्र का निवास अस्थान कहां है अगर लोगतंत्र कलंकित होता है अगर हमारी विवस्था लहुलुहान होती है तो वो जगह कौन सी है कि जहां पर अगर उसकी इज़त और आबरू रेजी की जाए तो उससे लोगतंत्र ज्यादा कलंकित होगा महोदे ये हम सब जानते हैं कि अपने जनतंत्र में संप्रभुता जो सोवरेंटी करती है वो जनता के पास होती है और उसके आदेश और उसके प्रतिनिधी के रूप में हम लोग यहां पर उस संप्रभुता का उपयोग करते हैं सरकार चलाते हैं कानून बनाते हैं महदे आपने एक बरेही सही चीज की और इशारा किया है कि पूरी दुनिया पूरा देश देख रहा है कि हम सभी माननिय सदस्यगन जिनको जनता ने अपना विश्वास देखे जनतंत्र की रच्छा करने जनतंत्र की हिफाज़त के साथ जनहित के काम करने के लिए यहाँ जा है हमारा आपका आचरन उस अनरूप में होता है कि नहीं होता है इस पर जनता जरूर देखती है और सोचती है महुद आपने सही कहा है कि अभी ये हम समय हम लोगों के लिए सब के लिए सचेत होने का समय है कि अगर हम नहीं सचेत हुए तो आने वाली हम लोगों की पीड़ी जो होगी जन परतिनीदियों की पीड़ी वो हमें नहीं माफ करें क्योंकि हम लोग आपने आचरन से सरकार के दूसरे अंगों को अपने कारियों में हस्तक छेप करने का मौका दे रहे महोदे अभी कुछ ही दिन पहले मानिय उच्चेतम न्यायाले ने क्या कह दिया केरला के मामले में महोदे सम्विधान के अनुच्चेत 212 के तहट हमें पूर्ण निर्बंधनता है जो हम यहां जो कुछ करेंगे जो कुछ बोलेंगे उसकी न्यायाले में समिक्षा नहीं की जा सकती है ये संभिधान ने हमको ये सेफगार्ड और ये इमिनिटी दी है कि हम जो करेंगे बोलेंगे वो दूसरे नहीं पूछ सकते हैं कि आपने इसा क्यों बोला है उसके लिए हम कहीं अकाउंटेबुल नहीं है अगर सदन के सदत से अगर कहीं अकाउंटेबुल है तो या तो इस आसन के प्रती नहीं तो फिर जनता के प्रती लेकिन उच्चतम नयायले ने अभी दस दिन पहले की बात है उसने क्या कह दिया केरल के मामले में कि हम आपकी इमिनिटी मानते हैं लेकिन वो स्वतंत्रता आपको किसी विशेपर अपने विचार रखने के लिए है विमर्ज करने के लिए है वाद विवाद करने के लिए है अपनी राय रखने के लिए है लेकिन अगर आप सदन में कोई आपराधिक क्रित करते हैं या कोई नियम तोड़ने का कृत्त करते हैं तो आप नियम तोड़के आप राधिक कृत्त करके सम्विधान के उस क्या कि ने हम आपको नहीं कह रहे हैं हम आपको नहीं कह रहे हैं मानने नेतापर केरला की बात बता रहे हैं हम हम सुपरेम कोर्ट जो बोला है तो बोला है केरला की सुपरीम कोर्ट जो आदिश दिया उस पर ही बोल रहे है बट जई है हम आप सुपरिम आप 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 अब बाद जाए बोलना दीजिए एक में बाद आप इस ने पर जाए हम ने यह नहीं कहा कि किसी मानिय सदस्य ने यहां विधान सभा में कोई अपड़ादिक करत किया हम तो सिर्फ सुपरिम कोट के केरला के मामले में जो उसकी टिपनी है हम उसको कोट कर रह ते हम अभी तक कहा कहा है कि कि यहां पर किसी ने अपना दिक आपना दिक चरिट के है मान जे सद्द करती कि मेरथा से सुनिये ध्यान से ए Kitty बता देँ कि जो औन भहव वरिये लोगों का नए सबी लोगों को ध्यान से सुनना चाहिए और अम जिय are और महुद है उसके तहत उसने ये भी कहा है हम तो सिर्फ मानिये नेता प्रतिपक्ष नेता प्रतिपक्ष नेता प्रतिपक्ष आप ही को हम कह रहे हैं कि हम तो सिर्फ ये इशारा कर रहे हैं कि हमको घेरने के लिए कहां कहां से हाथें बर रही हैं उंगलियां उठ रही हैं सचेत हमको होना है सुप्रीम कोट ने उसी मामले में महोदे कह दिया कि इस सदन के अंदर ये कुर्सी टेबुल आशन माई ये जितनी चीजें हैं ये सब पब्लिक प्रोपर्टी हैं ये सब सरकार के पैसे से बनी हुई चीजें हैं और अगर इनको नुक्सान होता है तो डेमेज टू पब्लिक प्रोपर्टी में जो धाराएं लगती हैं वो सदन के अंदर भी अगर मानिय सदस ऐसा कृत्त करते हैं तो वो धाराएं उन पर लगेगी और उसका मामला बनेगा महोदें हम तो सिर्फ सचेत कर रहें कि देखना सोचना यह महोदें कि हम अपने लोग तंत्र और अपने विधाय का की इज़्यत किस तरफ ले जाना चाहते हैं कि लोग हमें स्रद्धा की नजर से देखें या लोग हम पर IPC CRPC की दफा लगाने के लिए हम लोगों को नज़त देखे महोदें और जहां तक मानिये नेता प्रतिपक्ष ने उस दिन की घटना और जांच के या उसमें दोसी या प्राधी की बात की है महोदें सरकार का और पूरे सत्ता पक्ष का पूर्ण विश्वास इस आसन के साथ है और उस दिन चाहे सदन के अंदर जो घटनाई घटी या सदन के बाहर जो घटनाई घटी संजोग से सभी कुछ बाहर भी वाइट लाइन के अंदर है जो बिलकुल आपके विशिस्ट छेत्राधिकार में है उसमें सरकार की कोई चलती नहीं है, सरकार कहीं माईने नहीं रखती है, सरकार की कोई भूमिका नहीं है, यहाँ पर जो आप कहेंगे वही होगा, और हमने पहले भी कहा है, हमने पहले भी कहा है कि सरकार पूरे विश्वास के साथ और में अंत में महोदय हम यही कहेंगे कि हमारे बहुत सारे अरे घबडा कहे रहे हैं हमको एसी बात तो कह नहीं नहीं महोदय जो नेता प्रतिपक्ष ने कहा है वो सही कहा है सारी चीजें आपके संग्यान में है और हमने कहा कि हमको पूर्ण भरोसा है इस आसन पर कि आप वीडियो फूटेज देख ले सारे चीजों जो जीन के कारण उस दिन और विवस्था फैली हम तो यही कहते हैं कि जीन के कारण और विवस्था या उस दिन का काला अध्याय बिहार के विधायका में जुड़ा उनको आप चिन्नित करके चाहें सरकारी अधिकारी हो या मानिय सदस्य हो जो भी इसके लिए जिमेवार हो आप कारवाई करिए सरकार आपकी कारवाई के साथ महोदे हम और कुछ नहीं कहना चाहते अभी तेजस्वी जी सरकार की बात कर रहे अरे हम लोगों की सरकार नितीश कुमार जी के नित्रित में तो हम समवैधानिक और प्रजातांत्रिक मुल्यों को ऊपर उठाने वाले हैं उपर ले जाने वाले हैं हम लोग हम लोग कोई नीचे ले जाने वाले नहीं है महोदे और महोदे अंत में अब भय सांती बनाए रखिये सुन लिजिए पाच परती पाच दोनों एक दुसरे को गंभीरता से सुनिएगा तब ने अपनी बात को भी मर्स करिएगा इसलिए महोदे आप जो निरने लीजिएगा आपके छेत्रादिकार में है और और अंत में हम दो पंक्ती कहके महोदे समाप्त कर देंगे यह अंतिम दो पंक्ती है यह सार है आपने जो कहा तो सार है कि हम लोग तो यह चमन जो है प्रजात तंत्र का जम हूरियत का यह गुलसन जो है जिसमें हम सभी फूल खिलते हैं कि चमन को सीचने में पत्तियां कुछ जड़ गई होगी यही इलजाम है हम पर बेवफाई का मगर महोदे मगर चमन को रोध डाला जिन ने अपने पहड़ो से वही दावा करे है इस चमन के रहनुमाई का हुआ करें हिस्ट अपर्या पर जड़ो चाहर अपर चूकर हुआ है